हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम मिश्र भिन्न का जोड़, घटाव, गुणा एवं भाग को हल करेंगे। फ्रेंड्स, इसमें मिश्र भिन्नों का जो जोड़, घटाव एवं गुणा भाग है, इसको हम बहुत सिंपल तरीका से सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखते हैं तो आपको मिश्र भिन्नों का जो जोड़, घटाव एवं गुणा भाग होता है, इसको हल करने में आपको कभी भी किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन है कि दो सही एक बटा के तीन में आपको तीन सही दो बटा के नौ को आपस में जोड़ना है। तो फ्रेंड्स, जब भी मिश्र भिन्नों का जोड़ हो, घटाव हो, गुणा हो एवं भाग हो, इसको हल करना हो तो पहले आप क्या करेंगे, जो मिश्र भिन्न होता है इसको एक साधारण भिन्न के रूप में पहले इसको हल करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे आपका ये दिया है कि दो सही एक बटा के तीन एक आपका मिश्र भिन्न है, तो इसका साधारण भिन्न क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पे दो सही एक बटा के तीन है, इसको आपको क्या लिखना है, एक साधारण भिन्न में। देखिए साधारण भिन्न में जब भी लिखना होगा तो क्या करते हैं, इसका और इसका यहाँ पे जो संख्या होगा इसका आपस में गुणा करेंगे, यानी दो गुणे तीन करेंगे, और जो अंश में दिया होगा इसको यहाँ पे एक जोड़ लेंगे, मतलब एक दिया है तो एक जोड़ेंगे, यहाँ पे जो संख्या होगा इस संख्या को जोड़ेंगे और हर में जो संख्या हो उसी संख्या को यहाँ पे लिख लेंगे, यानी कितना होगा, तीन दूना का छः एक सात, सात बटा के तीन, ये क्या हो गया। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका मिश्र भिन्न है, ये क्या है आपका साधारण भिन्न है। देखिए फ्रेंड्स, इसको डायरेक्ट आप कर सकते कर सकते थे, तीन दूना के छः, छः एक सात, तो कितना लिख सकते थे, सात बटा के तीन डायरेक्ट लिख सकते थे। इस तरह लिखने की आपको जरूरत नहीं, बस आपको समझाने के लिए ये तरीका बताएं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको लिखते हैं आप। देखिए अब लिख लीजिए, तीन दूना के छः, छः एक सात, कितना लिखेंगे, सात बटा के तीन, धन का चिन्ह धन का देंगे। इसी प्रकार इसका नौ का तीन में करेंगे, नौ त्रि सत्ताईस, सत्ताईस दो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, उनतीस, और हर में कितना है, नौ है, तो नौ लिख लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, ये एक आपका क्या है, साधारण भिन्न के रूप, ये फ्रेंड्स आपका क्या है, एक साधारण भिन्न के रूप में हो गया। अब क्या करते हैं, यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे हर में तीन है, यहाँ पे हर में नौ है, यानी कि हर आपस में बराबर नहीं है, तो हर को आपस में बराबर करना होगा। तो इसके लिए क्या करते हैं फ्रेंड्स, एलसीएम निकालते हैं। तो यहाँ पे एलसीएम निकाल के आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे कितना दिया है, तीन, देखिए यहाँ पे कितना है, तीन है, नौ है, तो तीन और नौ का एलसीएम निकाल लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, इस इसमें क्या करेंगे, तीन का भाग देंगे। देखिए तीन के एम तीन, तितली के नौ, फिर नौ, देखिए यहाँ तीन से देंगे, ये कट गया, इन दोनों का आपस में गुणा कर लीजिए, तितली के नौ हुआ। तो यहाँ पे आपका कितना आ गया, एलसीएम कितना आया फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका नौ आ गया, ठीक है। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इस हर का इसमें भाग देते हैं, तो तीन का भाग दीजिए, कितना बार में जाएगा, तीन के तीन, तीन दूना के छः, तितली के नौ, यानी कितना बार में गया, तीन बार में। तो तीन यहाँ पे लिखिए। देखिए अब क्या करते हैं, तीन का सात में गुणा करेंगे, तीन सात इक्कीस होगा, धन का चिन्ह है, धन का दीजिए। नौ का भाग नौ में देंगे कितना आएगा फ्रेंड्स, एक आएगा। एक का गुणा उनतीस में करेंगे तो आपका उनतीस होगा। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको आपस में जोड़ लीजिए, यानी कि इक्कीस को उनतीस में जोड़िए तो कितना होगा, नौ एक दस, दो दो चार एक पाँच, यानी कि जब उनतीस को इक्कीस में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, पचास बटा के नौ। ये आपका एक साधारण भिन्न के रूप में आ गया। ये आपका एक जब साधारण भिन्न के रूप में है तो इसे यदि आंसर आपका लिखना होगा तो ये आंसर सही है, लेकिन जब मिश्र भिन्न का आपको जोड़ जोड़ना है तो इसे मिश्र भिन्न के रूप में लिखना पड़ेगा। जब अंश ज़्यादा होता है हर से तो ये हर का भाग पचास में देते हैं। यहाँ पे आपको बताते हैं कैसे देंगे। पहले देखिए यहाँ पे क्या है, नौ का भाग कितना में देंगे, पचास में। अब नौ पचे पैंतालीस होगा ये आपका, यहाँ से घटाएंगे कितना, पाँच। और देखिए इसको लिखने का अच्छा तरीका कैसे लिखेंगे इसको मिश्र भिन्न के रूप में, जो यहाँ पे लिखा होगा इसको ऐसे लिखेंगे और जो शेषफल बचा होगा यहाँ पे इसको अंश में लिखेंगे, जिसका भाग देते हैं वो हर में होता है। तो ये आपका कितना होगा, पाँच सही पाँच बटा के नौ मिश्र भिन्न के रूप में। तो यहाँ पे क्या इतना लिखेंगे आप फ्रेंड्स, पाँच सही पाँच बटा के नौ। यही फ्रेंड्स क्या होगा आपका आंसर होगा। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से थोड़ा बताने में आपको हमें समय लग रहा है, लेकिन जब आप समझ जाएंगे और लगाना स्टार्ट करेंगे तो बहुत सिंपल तरीका से आप लगा लेंगे। चलिए फ्रेंड्स ये तो समझाने में आपको कुछ समय लगा है, लेकिन आप इसे लगाइएगा। चलिए अब क्या करते हैं, एक सही दो बटा के चार में से तीन सही एक बटा के आठ को घटाना है। चलिए घटाइए, पहले इसे साधारण भिन्न के रूप में लिखिए। देखिए चार के एम चार, चार, देखिए चार के एम चार, चार दो छः, छः बटा के चार लिखेंगे, माइनस का चिन्ह माइनस का देंगे, आठ त्रिके चौबीस, चौबीस से पच्चीस, पच्चीस बटा के कितना लिखें, आठ लिखेंगे। देखिए आगे फ्रेंड्स यहाँ भी हर आपस में समान नहीं है, तो इस हर को समान करने के लिए क्या करेंगे, आठ और चार का क्या करेंगे, लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे। चलिए यहाँ पर निकाल के बताते हैं। देखिए यहाँ चार और ये आठ है, तो चार और ये आठ का लघुत्तम सम चार, आठ का लघुत्तम समापवर्तक निकालिए। देखिए दो से कटेगा, दो दूना के चार, दो चौको आठ होगा, फिर दो एक एम दो, दो दूना के चार होगा, फिर दो, देखिए ये आपका कट गया। देखिए दो दूना के चार, चार दूना के आठ होगा, तो आपका एलसीएम कितना आया फ्रेंड्स, आठ हो गया। ठीक है, अब इस इसका भाग इसमें देंगे, इस हर का भाग चार का भाग देंगे आठ में कितना बार में कटेगा, चार दूना के आठ, दो बार में, दो यहाँ पे लिखिए, दो का गुणा छः में कीजिए, दो छः का बारह होगा, माइनस के चिन्ह माइनस कर दीजिए, आठ का भाग आठ में देंगे कितना आएगा, एक, एक के गुणा पच्चीस में करेंगे पच्चीस। चलिए फ्रेंड्स घटाइए इसको। अब घटाते समय जब भी घटाएंगे तो बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाते हैं, तो पच्चीस में से बारह घटाएंगे कितना बचेगा आपका, तेरह, तेरह बटा के आठ बचेगा। देखिए फ्रेंड्स जो तेरह बटा के आठ आ रहा, देखिए तेरह बटा के आठ है, यहाँ भी अंश बड़ा है हर से, तो यहाँ भी आठ का भाग देंगे। इसी प्रकार देखिए देख के बताते हैं आपको, जिससे आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं हो। तो देखिए आठ का भाग कितना में दे रहा है, तेरह में, तो कितना बार में जाएगा, एक बार में, तेरह आठ के आठ होगा, तेरह में से आठ जाएगा पाँच होगा। इसको लिखना है किस तरह लिखेंगे, इसको यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, अंश में पाँच लिखेंगे, जिसका भाग देते हैं, इसका आठ का भाग दिए हैं तो इसको हर में लिखेंगे। कितना हो गया, एक सही पाँच बटा के आठ। तो यहाँ पे लिख दीजिए आंसर आपका एक सही पाँच बटा के आठ। यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। ठीक है, इस प्रकार जोड़ घटाना लगाते हैं। चलिए अब गुणा एवं भाग को हल करते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका क्या है, गुणा है कि दो से ही तीन बटा के पाँच में गुणा करना, एक से ही पाँच बटा के दो का। देखिए इसको भी हल करते समय इसको क्या करेंगे, आप पहले एक साधारण भिन्न के रूप में लिखेंगे। देखिए पाँच दुना के दस और दस तीन तेरह बटा के कितना हो जाएगा, पाँच होगा। गुणा का चिन्ह है, गुणा कर दीजिए। देखिए दो का एक में करेंगे, दो एक दो, दो और पाँच कितना हो जाएगा, सात, सात बटा के दो। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कोई अंश और हर में कोई संख्या नहीं कट रहा है तो क्या करेंगे, अंश का अंश में गुणा, हर का हर में। तेरह का सात में करेंगे कितना होगा, तेरह सात है इक्यानवे, और बटा के हर का हर में करें पाँच दुना के दस, ये क्या हो गया इक्यानवे बटा के दस हो गया फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे भी अंश क्या है, अधिक है हर से, तो इसमें भी इसको मिश्र संख्या के रूप में लिखना है। कैसे लिखेंगे, यही काम करेंगे कि यहाँ पे आप क्या कीजिए, हर का अंश में भाग दीजिए। चलिए यहाँ क्या करते हैं, दस का इक्यानवे में भाग देते हैं, भाग दे के बता देते हैं फ्रेंड्स। देखिए कितना बार में जाएगा, नौ बार में, दस नवा नब्बे होगा। देखिए एक बच जाएगा। अब इसको लिखने का तरीका यही है, अभी बताएं कई। देखिए अब क्या करेंगे, इसको क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, और जो शेषफल बच रहा है इसको यहाँ पे लिख लीजिए अंश में, जिसका भाग देते हैं हर में होता है। तो यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर होगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन भाग को हल करते हैं। तो भाग को भी हल करते समय इसके पहले जो मिश्र संख्या होता है इसे साधारण भिन्न में लिखेंगे। देखिए चार के तीन में करेंगे, चार तीन बारह, बारह और दो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, चौदह, और चौदह बटा के चार है। भाग का स्थान है तो भाग का दीजिए अभी। देखिए इसका बारह के दो में करेंगे, बारह दूना के चौबीस, चौबीस और चार कितना हो जाएगा, अट्ठाईस होगा, अट्ठाईस बटा के बारह होगा। अगला स्टेप क्या होगा कि इसको लिखेंगे इसी प्रकार। देखिए इस साइड का जो भिन्न होगा इसको इसी प्रकार लिखते हैं। यहाँ भाग के स्थान पे गुणा का चिन्ह देंगे। जब गुणा का चिन्ह देते हैं तो ये भिन्न आपस में क्या हो जाएगा, पलट जाएगा, यानी कि बारह ऊपर चला जाएगा अंश में, और जो अट्ठाईस अंश में वो हर में आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो संख्या कट रही है इसको पहले कटा के छोटा कर लीजिए। देखिए चार के चार, चार तीन बारह, देखिए सात दूना के चौदह, सात चौको अट्ठाईस। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, अगला स्टेप कि पहले इसको जो यहाँ बच रहा है इसको लिख लीजिए। देखिए यहाँ पे दो बच रहा है अंश में, हर में एक है, गुणा का चिन्ह है गुणा का दीजिए, अंश में यहाँ पे तीन है, हर में यहाँ पे चार है। अब क्या करेंगे, अभी बताएं फ्रेंड, अंश का अंश में गुणा, हर का हर में करते हैं। देखिए यहाँ पे भी एक अभी संख्या कट रहा है, देखिए दो एक दो, दो दुना के चार कट रहा है। अब देखिए तीन का एक में करेंगे तीन हो जाएगा, और दो का एक में करेंगे दो एक में दो हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ भी अंश क्या है, अंश हर से ज़्यादा है, तो इसे भी आप बदल सकते हैं। चलिए अब दो का भाग तीन में देके बता दें। देखिए यहाँ पे दो का भाग तीन में देके बताते हैं आप, कितना बार जाएगा, दो एक ये दो होगा, तीन में से दो जगह एक। अब इसको लिखने का तरीका क्या है आपका, लिखने का तरीका यही है आपका कि इसको क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, ठीक, और जो शेषफल बचता है इसको अंश में लिखेंगे और जिसका भाग देते हैं वो हर में होता है। तो एक सही एक बटा के दो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका आंसर होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से मिश्र भिन्नों का जोड़ घटा एवं गुणा भाग को हल करते हैं। तो फ्रेंड्स जब भी मिश्र भिन्न दिया होगा उसमें आप ध्यान बस यही देना है आपको कि मिश्र भिन्न को साधारण भिन्न में चेंज करके ही लगाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।